आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके Infinix फ़ोन में सिम कार्ड का नेटवर्क नहीं आ रहा है, यहाँ पे जब आपने अपने फ़ोन में सिम कार्ड लगाया है तो जैसे कि हमने अपने फ़ोन में दो सिम कार्ड लगाए हैं बट सेटिंग में इसके नेटवर्क नहीं आते हैं। जब सेटिंग में जा रहे हैं SIM card and network setting में तो ये No Sim Card आता है, तो दोनों सिम में No Sim Card आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें, तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन में दो से तीन सेटिंग्स अप्लाई करनी है। सबसे पहले जब अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे तो सेटिंग में नीचे आइए, सबसे नीचे आकर आएगा ये सिस्टम, सिस्टम पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे ये रीसेट फ़ोन पे क्लिक करिए, ऊपर आएगा reset WiFi settings, reset WiFi mobile and Bluetooth, इस पे क्लिक करिए। अब नीचे रीसेट बटन आएगा तो ये रीसेट पे क्लिक करिए और नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट करिए। हमने पहले से कर लिया है तो इसे कैंसिल करेंगे, बैक करेंगे, बट आप रीसेट पे क्लिक करिए। नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट होने के बाद अब यहाँ पे आप अपने फ़ोन में सिम ट्रे को निकाल कर एक बार फिर से लगाइए, यानी कि सिम निकाल कर फिर से अपने फ़ोन में लगाइए। और तीसरा प्रोसेस है, यहाँ पे आप अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए या फिर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए। और फ़ोन को रीस्टार्ट करेंगे उसके बाद अब चेक करिए आपके फ़ोन में दोनों सिम कार्ड आ रहे हैं। अब No Sim Card यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से आप ये प्रॉब्लम ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।